SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में घर बैठे एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो बिल्कुल परफेक्ट वीडियो पे आप पहुंच चुके हैं। इस वीडियो में हमने आपको लाइव SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आप कैसे घर बैठे एक अपना खाता खोल सकते हैं, कंप्लीट जो स्टेप्स है यहाँ पे हमने आपको दिखाए हैं और यहाँ पे मैंने आपको लाइव अपना अकाउंट ओपन करके भी दिखाया है। यहाँ पे आपको ATM card, internet banking, mobile banking, passbook, even यहाँ से आप यूपीआई जैसे कि फोन पे, गूगल पे, पेटीएम बहुत ही आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो और यहाँ पे इस अकाउंट की कोई भी लिमिटेशंस भी नहीं है। बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आप कैसे अपना खाता खोल सकते हैं, कंप्लीट जो स्टेप्स है वो दोस्तों हम सीख लेते हैं। SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप गूगल प्ले स्टोर से योनो SBI एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे। एप्लीकेशन का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद सबसे पहले आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे पहले आपसे लोकेशंस की परमिशंस मांगी जाएगी, जिसको आप यहाँ से अलाउ करेंगे। आपके सामने दो ऑप्शंस डिस्प्ले होंगे, पहला एग्जिस्टिंग SBI कस्टमर और दूसरा न्यू टू बैंक। और यहाँ पे आपको न्यू टू SBI वाले ऑप्शंस पे टिक करना है। इसके बाद यहाँ पे सबसे ऊपर आपको ओपन सेविंग अकाउंट का ऑप्शन आएगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिखाए जाएंगे। यहाँ पे मैं आपको ऐसा बैंक अकाउंट बताने वाला हूँ जिसमें आपको कभी भी ब्रांच नहीं जाना है, बिना ब्रांच जाए ही आपका सारा स्टेप्स कंप्लीट होगा, जिसके लिए आप विदाउट ब्रांच विजिट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको इंस्टा प्लस सेविंग अकाउंट दिखाई देगा। नीचे आपको एक सबमिट का आइकन दिखाई दे रहा है, आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको स्टार्ट अ न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि यहाँ पे आपका पेपरलेस अकाउंट ओपनिंग होगा। इसमें आपको पर्सनलाइज्ड रुपए का डेबिट कार्ड मिलेगा। यहाँ पे आपको इस अकाउंट के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया गया है। नीचे टर्म्स एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। तो यहाँ पे आपसे आपकी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पूछी जा रही है, दोनों इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे आप फिल करेंगे। अगर आप अपने इस अकाउंट को ईमेल आईडी के साथ लिंक नहीं करना चाहते हैं तो आप ईमेल आईडी छोड़ भी सकते हैं और उसके बाद आपको नीचे सबमिट का आइकन मिलेगा, आप सबमिट वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देंगे। मोबाइल नंबर कंप्लीट इंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी SBI के द्वारा भेजा जाएगा। तो यहाँ पे आप अपने ओटीपी को फिल करेंगे और अगेन आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे। अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहां पे आपको एप्लीकेशन पासवर्ड सेट करना है। देखिए, इसी एप्लीकेशन पासवर्ड के माध्यम से जब आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा तो आप योनो SBI का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है जिसमें आपका नाम, नंबर और यहाँ पे कुछ स्पेशल कैरेक्टर जैसे कि एट द रेट वगैरह रहे तो आपका एक स्ट्रॉन्ग, एक मजबूत पासवर्ड यहाँ पे बन पाएगा। तो आप अपना पासवर्ड फिल करेंगे, उसको री इंटर करेंगे।
नीचे आपको सिक्योरिटी क्वेश्चंस आता है, इसमें आप कोई भी एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकते हैं और उसका आप नीचे आंसर दे सकते हैं। यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप इसे ओके करेंगे। कुछ डिक्लेरेशन का पेज आएगा जिसमें आपको यहाँ पे इस बॉक्स को टिक करनी है और आप बॉक्स टिक करेंगे, उसके बाद आप इसे यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। अगेन आप I agree to terms and condition पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे आप नेक्स्ट कर देंगे। देखिए आपके स्क्रीन पे दो ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। पहला है इंटर आधार नंबर और दूसरा है इंटर वीआईडी नंबर। आपके आधार कार्ड के ऊपर आपका आधार नंबर और वीआईडी नंबर दोनों लिखा होता है। आप किसी एक को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे मैं इंटर आधार नंबर सेलेक्ट करता हूँ। अपना कंप्लीट 12 डिजिट का आधार संख्या यहाँ पे फिल करेंगे और आधार नंबर फिल करने के बाद आप गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आपके आधार कार्ड से जो भी आपका मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उस पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। यहाँ पे आप अपना ओटीपी फिल करेंगे और यहाँ से आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करके अपने ओटीपी को आधार कार्ड के साथ वेरीफाई कर लेंगे। आधार कार्ड को ओटीपी के साथ वेरीफाई करने के बाद आप पहले स्टेप में पहुँचते हैं, जहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स देखने को मिलती है। यहाँ पे आप एक बार इसे अच्छे से चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका एड्रेस आएगा। इसमें बस आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पे अपना विलेज सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे आप नीचे नेक्स्ट कर देंगे। अगले स्टेप में यहाँ पे आपसे पैन कार्ड का नंबर पूछा जाता है, तो आपके पैन कार्ड के ऊपर आपका पैन नंबर लिखा होता है। यहाँ पे आप अपना पैन नंबर फिल करेंगे और इसको यहाँ से आप नेक्स्ट कर देंगे। पैन कार्ड नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे आपके आधार कार्ड पे जो आपका फोटोग्राफ्स रहता है वो आपको दिखाया जाता है। आप इसे एक बार अच्छे से वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। अब आपके स्क्रीन पे एडिशनल डिटेल्स पूछा जाता है, जहाँ पे आपको अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में बताना है कि आपने पढ़ाई कहाँ तक कंप्लीट किया है, वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। तो अब यहाँ पे आपको अपनी मैरिटल स्टेटस बतानी है कि आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं, जो भी है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अगले स्टेप में यहाँ पे आपको अपनी city, place of birth means आपकी जिस भी सिटी में जन्म हुई है आप वो फिल करेंगे। अपने फादर का यहाँ पे टाइटल सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद उनका first name, middle name, last name fill करेंगे। अगेन आपको यहाँ पे अपनी मदर्स की भी टाइटल सेलेक्ट करना है और उनका कंप्लीट नेम यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। अगेन आपको यहाँ पे स्पाउस नेम आया है तो यहाँ पे आप ये फिल करेंगे। उसके बाद आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और उसके बाद आप इसे यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऑक्यूपेशन बताना है कि आप क्या काम करते हैं। अगर यहाँ पे आप सर्विसेज में हैं या बिजनेस में हैं वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं।
अगर आप स्टूडेंट या हाउसवाइफ हैं तो यहाँ पे आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे सारे ऑक्यूपेशंस आपकी स्क्रीन पे होता है जहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें हाउस, स्टूडेंट, वाइफ, एग्रीकल्चर सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप जो भी है दोस्तों आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी सालाना आय बताना है, मीन्स आप अपना एनुअल इनकम यहाँ पे फिल करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप इसे नेक्स्ट कर देंगे। तो अब आपको यहाँ पे अपना धर्म बताना है कि आप कौन से धर्म से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे आप अपना रिलीजन सेलेक्ट करेंगे। अगेन आपको अपनी कैटेगरी बतानी है, आप अपना कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपको अपनी नॉमिनी की डिटेल्स फिल करनी होंगी। आप अपने इस अकाउंट में नॉमिनी किसको ऐड करना चाहते हैं, नॉमिनी का नाम, नॉमिनी का रिलेशनशिप, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद अगर नॉमिनी दोस्तों 18 साल से कम होता है तो नॉमिनी का गार्जियन का नाम और गार्जियन का जो भी एज होगा वो आपको फिल करना है। अब यहाँ पे आपको नॉमिनी का एड्रेस फिल करना है, जिसमें आप address line one, address line two देख सकते हैं और यहाँ पे आपको पिन कोड और स्टेट का ऑप्शन आ रहा है। आप जिनको भी नॉमिनी बनाए हैं आप उनका कंप्लीट एड्रेस पिन कोड के साथ यहाँ पे फिल करेंगे। नॉमिनी की कंप्लीट इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद वो आपको यहाँ पे अपनी ब्रांच सिलेक्शन करनी है, जिसके लिए आप ब्रांच नेम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका जो भी नज़दीकी ब्रांच होगा उस ब्रांच का नाम यहाँ पे आप फिल करेंगे और उसको सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ से नेक्स्ट करते हैं, आपने जो भी ब्रांच सेलेक्ट किया होगा वो ब्रांच यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। आप इसे यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन होगा जिस पे आप क्लिक करेंगे। इस पेज को सबसे नीचे स्क्रॉल करेंगे और उसके बाद आप टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पे क्लिक कर देंगे। जब तक आप इस पेज को कंप्लीट नीचे स्क्रॉल नहीं करते हैं तब तक इस बॉक्स पे टिक नहीं हो पाएगा, तो आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे दोबारा से एक ओटीपी भेजा जाता है। आप अपने ओटीपी को यहाँ पे फिल करेंगे। अब यहाँ पे आपको अपने डेबिट कार्ड पे क्या नेम प्रिंट करानी है वो नेम यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप अकाउंट खोलने के 15 दिन के अंदर ही आपके आधार कार्ड के पते पे आपका ATM State Bank of India भेज देती है। आप जैसे ही नेक्स्ट करते हैं यहाँ पे आपका टोकन नंबर जनरेट हो चुका है। टोकन नंबर जनरेट होने के तीन दिन के अंदर आपको अपना वीडियो KYC कंप्लीट कर लेना है। नीचे आपको एक टर्म्स एंड कंडीशंस दिखाया जाएगा, आप इसको टिक करेंगे। यहाँ से आप इसे नेक्स्ट करेंगे, आपको बताया जाएगा कि वीडियो KYC में आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। देखिए आपके पास आपका ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए और यहाँ पे दोस्तों आपके पास एक A four size blank paper होना चाहिए जिसमें आपके पास एक पेन और पेपर होना चाहिए ताकि आप अपना सिग्नेचर बैंक के साथ शेयर कर सके। और उसके बाद आपका एक फ़ोटो कैप्चर होता है जो कि वीडियो KYC एग्जीक्यूटिव आपका एक सेल्फी कैप्चर करते हैं। तो यहाँ पे आप सारे स्टेप्स पढ़ सकते हैं। अगेन आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है, जिसमें आपको बताया जा रहा है कि यहाँ पे आपको कुछ परमिशंस देने होंगे, जैसे कि कैमरा की, ब्राउजर की, लोकेशंस की, और यहाँ पे आपके पास आपका ओरिजिनल पैन कार्ड और ओरिजिनल आधार कार्ड वीडियो KYC करने से पहले लेके रखना है। आप स्टार्ट वीडियो केवल पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। आप जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे, अब आपको वीडियो KYC के पोर्टल पे रिडायरेक्ट किया जाएगा। तो वेल गाइस, आपने देखा कि यहाँ पे हमने आपको लाइव अकाउंट ओपन करके दिखा दिया है। जैसे ही आपका कॉल ये वीडियो KYC एग्जीक्यूटिव को कनेक्ट होता है, सबसे पहले आपका फोटोग्राफ्स कैप्चर होता है, आपका पैन कार्ड का फोटो लिया जाता है, आपका आधार कार्ड का फोटो लिया जाता है और यहाँ पे दोस्तों आपसे आपका सिग्नेचर लिया जाता है। जैसे ही आपका वीडियो KYC कंप्लीट होता है, 48 घंटे के अंदर आप SBI आपको मेल करती है, जिसमें आपका अकाउंट नंबर, यहाँ पे IFSC code, customer ID सब कुछ मिल जाता है। आप योनो SBI में अपना कस्टमर आईडी डाल के और जो पासवर्ड आपने सेट किया है उस पासवर्ड के माध्यम से आप योनो SBI में लॉगिन कर सकते हो और अपना ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। 15 दिन के अंदर आपके घर पे वेलकम किट आ जाएगा, जिसमें आपका एटीएम कार्ड वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप SBI में अपना एक खाता खोल सकते हो। हमें उम्मीद है कि हमारा एफर्ट आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और आप कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें बेझिझक कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.